हाय फ्रेंड्स, मैं Ritu Nagpal. देखिए एक और जो है वेलवेट की स्वेटर लेकर आई हूँ, आप ये देखेंगे, देखिए इस तरीके से है ये, ये देखेंगे इसका जो नेक है मैंने काफ़ी डिफरेंट बनाया हुआ है। ये आजकल के बच्चे जो है इस तरीके का नेक चाहते हैं, ये देखेंगे आप। इस ये इसमें जो है 400 से 450 ग्राम जो है वूल लगी है। आगे पीछे मैंने नॉर्मल बनाया है, रेगलन कट किया है इसमें, ये देखेंगे। और इसका नेक जो है आप ये देखेंगे, देखिए ये इस तरीके से नेक बनाया हुआ है, ये देखिए कितना बढ़िया सा नेक है। आगे मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको बताया कि आप इस जो है कैसे बना सकते हैं ऐसे स्वेटर को। और ये स्मॉल साइज स्वेटर है, जिसको भी एस साइज स्मॉल साइज आता होगा वो ये स्वेटर जो है पहन सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे इसे हम। चलिए एक और जो है वेलवेट की स्वेटर का गला अलग सा बनाने जा रही हूँ, तो सोचा आप लोगों को भी बताती चलूँ। अब ये देखिएगा, ये मैंने वेलवेट का स्वेटर जो है इसमें मैंने नीचे 68 फंदे डाले हैं और बॉर्डर बनाया है, हार्डली एक इंच का एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर है। उसके बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक मैंने 17 इंचेस, ये 17 इंचेस बनाए हैं और ये मेरा जो है 9 इंच बन गया है पूरा। और यहाँ पे मैंने रेगलन किया है, तो ऑलरेडी अपने चैनल पे बता चुकी हूँ कि रेगलन किस तरीके से किया जाता है। यहाँ पे एक बार में तीन फंदे किए हैं और फिर मैंने एक एक फंदा हर लाइन में सीधी लाइन में करते हुए गई हूँ, ये देखेंगे। अब इस समय यहाँ पे मेरे पास 26 फंदे बचे हैं। ये फ्रंट साइड है, फ्रंट एंड बैक एक जैसा बनाया है, दोनों उतने ही बराबर के फंदे डाले हैं, एग्जैक्टली सेम बनाया है। और ये जो कटिंग है ये भी सेम की है। यहाँ पे मेरे पास 26 फंदे, 26 फंदे बचे हैं। इसी तरीके से आप ये देखेंगे मैंने बाजू भी बनाई है। अब बाजू में मैंने नीचे जो है 46 फंदे डाले हैं, ये देखिए 46 फंदे डालने के बाद वही एक इंच का बॉर्डर बनाया है। उसके बाद नॉर्मल सीधा सीधा एक सीधा एक उल्टे की लाइन बनाई है। इसे भी मैंने 17 इंचेस बनाया है, रदर ये साढ़े सत्रह इंच है, आधा इंच थोड़ा ज़्यादा रखा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। और उसके बाद उसी तरीके से कटिंग की है। यहाँ पे मेरे पास जो फंदे हैं वो 60 फंदे किए हैं मैंने और कटिंग उसी तरीके से किए हैं, तीन फंदे फिर एक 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 हर सीधी लाइन में। यहाँ पे इस समय मेरे पास 22 फंदे बचे हैं। अब दोनों बाजू सेम बना ली, अब मैंने दोनों बाजू भी बना ली और दोनों आगे पीछे का भी बना लिया। तो आप देखेंगे इसे हम किस तरीके से जो है इसका गला थोड़ा सा डिफरेंट कर रही हूँ, इसलिए वो गला बताने आपको जा रही हूँ कि कैसे हम बनाएंगे। तो देखिएगा, आप सर्कुलर नीडल लीजिएगा, नहीं है तो गले बुनने की सिलाई से यूज़ कीजिएगा। अब यहाँ से मैं स्टार्टिंग पॉइंट अपना रख रही हूँ, तो यहाँ से शुरू करेंगे इस तरीके से। पहले ये फ्रंट के फंदे हैं वो हमने लेने हैं।
देखिए ले लिया हमने फ्रंट के 26 फंदे। अब लेती हूँ बाजू, बाजू के जो 22 फंदे हैं वो ले लेते हैं इसमें। ये लिया। अब साथ में लूँगी मैं बैक का हिस्सा। ये देखिए लिया। अब साथ में ले लेते हैं एक और बाजू। तो आप ये देखें यहाँ पे जो है मेरे पास 22 और 22 44 तो बाजू के हो जाते हैं, 26 और 26 52 तो आपके फ्रंट एंड बैक के हो जाते हैं। तो 52, 42, 46, यानी कि मेरे पास इस समय जो है 96 फंदे इसमें टोटल में है। अब अगर आपको थोड़ा सा और चाहिए होगा, क्योंकि हल्का सा मुझे लग रहा है कि कम होगा ये जैसा मैं गला बनाने जा रही हूँ, तो मैं इसमें अभी इसकी अगली लाइन में जो है एक एक फंदा बढ़ा लूँगी। लेकिन हमने ये दोनों साइड से खुला बनाना है, ये राउंड में नहीं बना रही हूँ बेसिकली मैं। ये देखिए ये आ गए आप यहाँ पे। अब ये सारे फंदे हमने इस तरीके से ऐसे डाल लिए। अब इसे राउंड में नहीं बना रही हूँ तो इसीलिए यहीं पे इसे जो है यहीं पे शुरू करेंगे। अब यहाँ पे मैं हल्का सा जो आप ये देखेंगे, ये जो लाइन होगी मेरी, इसमें मैं फंदा बढ़ाऊँगी। तो पहले तो यहीं पे एक कॉर्नर पे ही बढ़ा लेते हैं एक फंदा, ऐसे करेंगे आप इसे, और यहाँ पे जो ये आपका ये दिख रहा है ये, इसे लेकर यहाँ पे एक फंदा ऐसे बढ़ा लेंगे। ये देखिए, फिर हर चौथी या पांचवें फंदे के बाद बढ़ाएंगे, जितना आपको बढ़ाना होगा उस हिसाब से आप गैप रखिएगा। तो मैं जो है यहाँ पे हर एक दो तीन चार पाँच फंदे के बाद एक फंदा बढ़ाऊंगी बढ़ाऊंगी उसी तरीके से, ऐसे लिया नीचे से ऐसे और इसे बना दिया ताकि छेद ना हो, इसे हमने ऐसे बनाना है। फिर एक दो तीन चार पाँच, अगेन एक फंदा ऐसे लिया, ये किया और इसे ऐसे बना दिया। आप ये देखेंगे यहाँ पे छेद भी नहीं होगा और पता भी नहीं चलेगा कि आपने बढ़ाया है। तो इस तरीके से पूरी लाइन पहले मैं ऐसे करूँगी और उसके बाद जो है हम एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर बनाएंगे। अब ये देखिए लास्ट में भी एक फंदा जो है बढ़ाऊंगी यहाँ पे, जैसे स्टार्टिंग में एक फंदा स्टार्टिंग में ही बढ़ाया था, ऐसे लास्ट में ये हो गया। अब यहाँ से हमने एक सीधा एक उल्टा करना। अब कितने फंदे हो गए वो मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। वैसे फंदे आप थोड़ा खुला थोड़ा छोटा अपने अपने हिसाब से रख सकते हैं। अभी देखिए 120 फंदे हैं इस समय यहाँ पे। अब मैं जस्ट इसको एक सीधा एक उल्टा करते हुए जो है जाऊंगी। अभी ऐसे आया है, ये देखेंगे। अब एक सीधा एक उल्टा काफ़ी चौड़ा बॉर्डर बनाना है क्योंकि ये ऊपर से ओवरलैप होना चाहिए। यहाँ पे हम ये खुला रख रहे हैं, इसे मैं बंद नहीं कर रही हूँ। तो अब क्या करेंगे, एक सीधा एक उल्टा इस तरीके से आपने ऐसे बॉर्डर बनाई, ये सीधा ये उल्टा, फिर सीधा उल्टा सीधा उल्टा, इस तरीके से हम काफ़ी चौड़ा बॉर्डर जो है इसका बनाएंगे। अब अब ये देखिए इस तरीके से ये 9 इंच मैंने बनाया है। 9 इंच बनाने के बाद इसको जस्ट मैं सीधा सीधा नॉर्मल बंद करूंगी और उसके बाद मैं इसे सिलूंगी। अब आपको एक चीज़ बता दूं कि ये जो मैंने वेलवेट के जितने भी स्वेटर्स बना रही हूँ या बनाए हैं वो मैंने मशीन से सिले हैं, हाथ से नहीं सिले हैं, मशीन से सिले हैं। अब ये कॉलर इसका तैयार हो गया है। अब आपने क्या करना है, जैसे कॉलर दिख रहा है एक सीधा एक उल्टा, उसी तरीके से इसे जो है बंद करना है सारे फंदों को, और उसके बाद इसे मशीन से मैं सिल दूंगी। ये देखेंगे ये बनाया आपने, फिर आपने उल्टा फंदा लिया, अब ये बैक से उतार दिया, फिर धागा आगे सीधा फंदा, फिर बैक से उतार दिया, फिर उल्टा फंदा बनाया, फिर बैक से उतार दिया। इस तरीके से आपने सारे फंदे बंद करने हैं और उसके बाद आपने इसे जस्ट सिल लेना है।
अब ये देखिएगा मैंने इसे जो है सिलाई उससे मशीन से सिल लिया है। आप ये देखिएगा मशीन से सिलने में बहुत अच्छी इसकी फिनिशिंग आ जाती है, हाथ से इतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं आएगी। तो ये जो वेलवेट का स्वेटर है देखिएगा डिफरेंट नेक है इस तरीके से। अब क्या है कि इसमें मैं यहाँ पे दो बड़े बटन लगाऊंगी, एक यहाँ लगाऊंगी एक यहाँ लगाऊंगी। वो ऑप्शनल है, आपकी मर्जी है, आप चाहे तो लगा सकते हैं और अगर आपको नहीं अच्छा लगेगा तो आप मत लगाइएगा, कोई ऐसा वो नहीं है, वो अपनी अपनी ऑप्शनल बात है। तो देखिए इस तरीके से इसका नेक आ रहा है, देखेंगे आप ऐसे बहुत ही खूबसूरत सा नेक आया है। तो चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा सबके साथ। Thank you.